सत्ता के दो केंद्र रहने के वजह से ही अनिर्णय की स्थिति बनती है और देश में ये संदेश गया था कि सोनिया जी ने प्रधानमंत्री का पद त्यागा था, ये संदेश कांग्रेस ने दिया था। लेकिन सोनिया जी ने सत्ता नहीं त्यागा, सत्ता की एक केंद्र वो खुद बन गई और दूसरा केंद्र मनमोहन सिंह जी बन गए। कांग्रेस के प्रवक्ता ने कहा कि बहुत लंबे समय तक काम करती हुई ये एक आइडियल जोड़ी। मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री के तौर पर काम कर रहे हैं, लेकिन वो अपनी कमियां को स्वीकारते तो हैं लेकिन सुधारते नहीं हैं। आज भी सीआईआई की मीटिंग में उन्होंने देश के आर्थिक हालत पर चिंता जताई। जो विषय भारतीय जनता पार्टी उठा रही थी वो सारे विषय प्रधानमंत्री के मुख से आ रहे थे। इकोनॉमिक स्लो डाउन है, जीडीपी पीछे जा रही है, निराशा का वातावरण है, ये सारी बातें प्रधानमंत्री जी के मुख से आई है। लेकिन प्रधानमंत्री जी, आप कमी स्वीकार तो कर रहे हैं लेकिन सुधार नहीं कर रहे। आपसे लोगों की अपेक्षा सुधारने की है, न कि सिर्फ स्वीकार करने की। ऐसे सरकार अपने आखिरी मुकाम पे है। इस सरकार की कोई क्रेडिबिलिटी न जनता में है, न विपक्ष को इस सरकार पर विश्वास है, न सहयोगियों को विश्वास है। अब तो लग रहा है दिग्विजय सिंह के बयान के बाद कि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को भी इस सरकार पर विश्वास नहीं है। आज हमें अपेक्षा थी कि जब प्रधानमंत्री देश को संबोधित करेंगे सीआईआई की मीटिंग के में, तो वो क्या-क्या सुधार करने वाले हैं और क्या-क्या निर्णय किया है इसके बारे में बताएंगे। लेकिन उन्होंने कोई भी ऐसे कदम नहीं, ठोस कदम नहीं गिनाए जिसके वजह से हम उनकी प्रशंसा करें। आज का उनका बयान देश को और निराश करने वाला बयान।
आज सवाल यह है कि जिम्मेदारी एक प्रधानमंत्री का कार्यालय है, उनकी अकाउंटेबिलिटी है पार्लियामेंट के प्रति भी, देश की जनता के प्रति भी। एक सत्ता का दूसरा केंद्र है जिसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। उनके पास सत्ता तो है लेकिन जिम्मेदारी नहीं। प्रधानमंत्री को जिम्मेदारी लेनी पड़ती। इसलिए कई बार प्रधानमंत्री जी को, क्योंकि वो देश के प्रधानमंत्री हैं, अलग-अलग शब्द शब्दों से कभी मजबूर कहा जाता है, कभी कोई उनको कठपुतली कह देता है, कभी अंडर अचीवर कह देता है, और देश और दुनिया के पत्र पत्रिकाओं में उनके बारे में इस तरह की बातें छपती रहती है। क्योंकि देश का प्रधानमंत्री ज़रूर मजबूत होना चाहिए, वो उसके पास सत्ता पूरी तरह केंद्रित होनी चाहिए। लेकिन आज प्रधानमंत्री जी से ये देश के लोगों का सवाल है कि आखिर आप कह रहे हैं कि इकोनॉमी हालत ठीक नहीं है, लेकिन बताइए कि महंगाई कैसे बढ़ी? आपने आठ साल में महंगाई पर, भ्रष्टाचार पर आपने कोई कदम क्यों नहीं उठाया? और आज जब ये सरकार बहुमत में है या नहीं है ये भी पता नहीं। मुलायम सिंह जी का बयान अभी मैं सुन रहा था, ऐसे समाजवादियों की आदत रही है लड़ने की, जेल जाने की। वो लड़कर सत्ता के लिए नहीं, वो सत्ता में संघर्ष करते थे। लेकिन आजकल समाजवादी लोग जेल से बहुत डरने लगे। मुलायम सिंह जी का बयान आया है कि अगर कुछ बोलेंगे तो जेल में डाल देंगे। हम लोग तो पहले कहते रहे। उनका बयान आया है कि सीबीआई का दुरुपयोग हो रहा है। तो इस सरकार में जो लोग जिनके भरोसे यह सरकार है, उनका भी विश्वास इस सरकार पे नहीं है। और प्रधानमंत्री जी से देश के लोग जवाब चाहते हैं, देश उनसे कार्रवाई चाहता है, देश उनसे राहत चाहता है, और वो किसी और से नहीं। आप प्रधानमंत्री हैं, आप प्रधानमंत्री के नाते परफॉर्म कीजिए, क्योंकि आपके ही पार्टी के वरिष्ठ नेता ने आकर देश के सामने ये कहा है कि सत्ता के दो केंद्र हैं, और ये बात यहाँ से निकली है तो दूर तलक जाएगी, क्योंकि कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता महामंत्री ने अगर कहा है कि सत्ता का दो केंद्र है तो इसका जवाब जनार्दन द्विवेदी के देने से नहीं चलेगा। प्रधानमंत्री देश के सामने आए और देश को बताएं कि वो सत्ता का केंद्र सात रेसकोर्स है या दस जनपद है। ये देश के लोग जानना चाहते हैं, क्योंकि ये कोई विपक्ष के नेता का आरोप नहीं है, ये उनके पार्टी के नेता का बयान है। और दिग्विजय सिंह जी ने कांग्रेस के बयान से अपनी सहमति व्यक्त करते हुए ये भी कह दिया है कि वो जो उन्होंने बयान दिया था वो उनका निजी बयान है और उस बयान पर वो कायम है। इसलिए भ्रम की स्थिति का निर्माण आज हुआ है और आज देश ये अपेक्षा करता है कि देश में कोई भ्रम नहीं होना चाहिए। लोकतंत्र में जो सरकार चुनी गई है लोकतांत्रिक तरीके से, उसका जो मुखिया होता है वो सिर्फ एक पार्टी का मुखिया नहीं होता, वो देश का मुखिया होता है। इसलिए प्रधानमंत्री जी को देश के सामने ये जवाब देना होगा कि उनके पास ताकत अधिक है या सत्ता के दूसरे केंद्र के पास ताकत अधिक है, ये देश के लोग उनसे जानना चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।